हे गाइस, मेरा नाम है शिवम और आप लोग देख रहे हैं फिर से TECH SHAKYA के YouTube चैनल। ये एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है अगर आपके पास pan card है, एक बार इसको आपको ज़रूर फॉलो करना चाहिए। अगर कुछ गलत होता है तो आप अभी से सावधान हो सकते हैं। देखिए यहाँ पे एक शॉर्ट स्टोरी है, शॉर्ट में बताता हूँ। मेरा पैन नंबर से किसी ने फर्जी जीएसटी नंबर ले रखा था। जब मैंने उसे सर्च किया तब मुझे पता चला ये पता नहीं कहाँ से किसने फर्जी ले रखा है। तो आपके भी pan card पे कोई फर्जी जीएसटी नंबर हो सकता है, ये बिना आपकी जानकारी के ही होता है। मेरी भी जानकारी में नहीं था, जब सर्च किया तब मुझे पता चला। तो पूरी प्रोसेस है इस वीडियो में, आप उस फर्जी नंबर को कैसे कैंसिल करवा सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले आपको कोई भी ब्राउज़र ओपन करना है, वहाँ पे आपको सर्च करना है जीएसटी सर्च करके। पहली लिंक आएगी, वहाँ पे क्लिक कर देना है और फिर ऊपर सर्च टैक्स पेयर पे क्लिक करना है। उसके बाद सर्च पैन और यहाँ पे आपको अपना जीएसटी नंबर डालना है। आप भी यहाँ पे सर्च कर सकते हैं अपना जीएसटी, अपना पैन नंबर डाल के कितने जीएसटी नंबर आपके pan card से चल रहे हैं, कितने आप खुद चला रहे हैं, कितने आपके फर्जी चल रहे हैं। वैसे ये सबके साथ नहीं होता है, किसी किसी के साथ होता है, पर अगर आपके साथ होता है तो आपको इस पे ध्यान देना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैंने जब सर्च किया तो मुझे दो जीएसटी नंबर मिल जाते हैं, जिसमें एक इनएक्टिव है जो मैं करवा चुका हूँ, दूसरा एक्टिव है, इसको मैं इनएक्टिव कराने जा रहा हूँ। सेलेक्ट टू report और report पे फिर क्लिक करना है। ऊपर अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है, नीचे अपना एड्रेस डालना है, जो भी एड्रेस आपके आधार कार्ड में रहेगा वही एड्रेस आपको डालना है। यहाँ पे नीचे आपको मेल आईडी डालनी है, ये वही मेल डालनी है जिस पे आपको मेल आ सके, मतलब अभी ओटीपी आएगी। प्रोसीड पे क्लिक करना है, ओटीपी आपके फ़ोन नंबर और ईमेल आईडी दोनों में पहुँच जाएगी और आपको दोनों ही यहाँ पे डाल देने हैं। मोबाइल की और ईमेल की दोनों की ओटीपी डालने के बाद आपको यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक करना है, फिर क्लिक here पे करना है, क्योंकि अभी आपको वेरीफाई करना पड़ेगा। फिर कोई भी इंग्लिश या हिंदी वाला एक कंसेंट सेलेक्ट करने के बाद आधार नंबर सेलेक्ट कर दीजिए, यहाँ पे अपना आधार नंबर डाल दीजिए। ये वेरीफाई कर रहा है कि आप ही असली ऑनर हैं या नहीं है इस पैन नंबर के। तो आपके pan card से आधार कार्ड लिंक होना ज़रूरी है और आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर होना ज़रूरी है। तो हमारे जो आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी आ जाता है, वो ओटीपी हमें वैलिडेट करना है डालने के बाद और फिर ओके पे क्लिक कर देना। फिर जब थोड़ा स्क्रॉल करेंगे तो आपको आपकी डिटेल दिख जाएगी और फिर यहाँ पे आपको एक डिक्लेरेशन दिया है कि हाँ मैं इसका ऑनर हूँ और ये जीएसटी नंबर मेरा नहीं है, मैं इसको कैंसिल कराना चाहता हूँ। और फिर आपको एक्सेप्ट पे क्लिक कर देना है और फिर आपको एक एआरएन नंबर मिल जाएगा।
यस पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको एक ए आर एन नंबर मिल गया। इस ए आर एन नंबर से आप अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं कि आपका जो भी आपने एप्लीकेशन डाला है अभी कैंसिलेशन का, ये कहाँ तक पहुँच गया है। अगर आपकी पूरी डिटेल सही होती है, वैसे चांसेस ये है कि 99.9% ये कैंसिल हो ही जाएगा। तो इस तरीके से आप भी अपना जीएसटी नंबर जो फर्जी है, जो आपने नहीं करवाया है, उसको आप कैंसिल करा सकते हैं। जो आपके pan card पे कोई और यूज कर रहा है उसको आप कैंसिल करा सकते हैं। तो थैंक यू सो मच, बहुत अच्छा लगा आप अभी तक यहाँ तक वीडियो देख रहे थे। अगर आपका नाम है तो आप इसी तरीके से कैंसिल करा सकते हैं। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने सारे मित्रों तक शेयर कर दीजिए, अगर शायद किसी का गलत जीएसटी नंबर किसी के pan card पे ना चल रहा हो। Thank you so much.